हेलो फ्रेंट्स आज की वीडियो में मैं आपके लिए लेके आया हूँ तीन नए नोटिफिकेशन्स सो दोस्तों स्टार्ट करते हैं सबसे पहले आप में से उन सबी स्टूडेंट्स के लिए जिनोंने जून 2019 तामेंड एंह इजामीशन्स के लिए अपने असाइमेंट्स समिट किये थे सो दोस्तों आपके अस्ट्राइंड्स production और related Submission का Status इगनो की website पे update कर दिया गया दोस्तों आप यहां पे अपने 9 digits के enrollment number इंटर करके अपना program code select कर दिजे select करने के बाद में आप यहां पर Submit कर दीजे । Submit करने के बाद में आपका assignment submission status कुछ इस तरीके से open हो जाएगा आप यहाँ पे देख सकते हैं session जोन 2019 सो दोस्तों आपके assignment submission का status अपडेट करना start कर दिया गया सो आपके assignment submission का status भी जल्दी ही update कर दिया जाएगा आप इसे time time पे check कर सकते हैं आपके assignment submission के status के साथ साथ आप यहां पे देख लिजे आपके practical submission का status भी update कर दिया गया आप में से जिन भी students ने अपने assignments submit किये हैं वो सभी students अपना status यहां पे चेक कर सकते हैं वीडियो के description में आपको इसके चेक करने के लिए direct link मिल जाएगा दोस्तो next notification उन सभी students के लिए जिनोंने June 2019 में अपने exams दिये थे और आपने यहाँ पे early declaration of results के लिए apply किया था तो दोस्तो आप में से जो भी students जिनोंने इसके लिए apply किया था वो सभी students अपना result यहाँ पे check कर सकते हैं आपके results की यहाँ पे second update कर दी गई है तो आप यहाँ पे results को click करके next page में आ जाएंगे इस page में आपको time end को select करना है आप time end को click करेंगे तो आपके सामने कुछ नए options open हो जाएंगे यहाँ पे आप देख सकते हैं early declaration for June 2019 exam results so आप इस link को click करके और अपने result वाले page में आ जाएंगे आपके results को यहाँ इगनू की तरफ से 3rd July को declare किया गया था इसके बाद में आपकी result की second update 11th July को update कर दी गई आप यहाँ पे देख सकते हैं status as on July 11th 2019 so दोस्तों आप यहाँ पे अपने results check कर सकते हैं दोस्तों मैं आपसे request करूँगा आप में से जिन भी students के result declare हो गए हैं वो सभी अपने enrollment number वीडियो के comment books में comment करके बताना ना भूले आपके normal results को अगस्त के second week में declare किया जाएगा so दोस्तों आपके results से समंदित हर update के लिए आप मेरा channel subscribe कर ले subscribe करने के बाद में इस bell icon को press करना ना भूले ताकि आपको timely notification मिल सके दोस्तों third notification आपके grade card से समंदित है आपके grade card को भी यहाँ पे latest 11th जुलाई को update कर दिया गया जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं current grade card status as on July 11th 2019 so दोस्तों आप अपना grade card भी यहाँ पे चेक कर सकते हैं दोस्तों आप अपना assignment submission status अपने June 2019 के early declaration results और अपना grade card चेक करने के लिए वीडियो के description में direct link दिया हुआ है आप वहाँ से click करके और इन्हें चेक कर सकते हैं तो दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें अपने friends के साथ में facebook पे, whatsapp पे, twitter पे share करें अगर आप मेरे channel पे पहली बार आए हैं तो please subscribe my channel and press this bell icon Thank you friends, keep watching tips guru